दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखने वाले हैं 30 अप्रैल की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है, फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। किस देश के रिजर्व बैंक द्वारा गोल्ड पैग डिजिटल मुद्रा लॉन्च की जाएगी? तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? रिजर्व बैंक ऑफ जिम्बाब्वे, यानी कि दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, भारतीय खिलाड़ी कौर सिंह का निधन हो गया, इनका संबंध किस खेल से था? तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मुक्केबाजी से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, एडीबी द्वारा जारी की गई वार्षिक रिपोर्ट 2022 के अनुसार एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक से सर्वाधिक कर्ज लेने वाला देश कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? एशियन डेवलपमेंट बैंक से सबसे अधिक कर्ज लेने वाला देश दोस्तों पाकिस्तान है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, भारतीय तटरक्षक बल ने तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का आयोजन कहाँ किया? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर रहेगा दोस्तों पश्चिम बंगाल, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2023 किसके द्वारा जारी की गई है? तो पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा विश्व बैंक द्वारा, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों अगर आप लोग PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study App को डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए, उसके बाद करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाके आप PDF Download कर सकते हैं। और 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, जिसमें आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में सारी PDF मिल जाती है, जिसमें history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, ये सारी PDF आपको मिल जाएगी मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में। ये मिलेगी हमारी website only top study dot com या व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके। वैसे मैंने PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। अभी S S C M T S का भी एग्ज़ाम आ रहा है तो वो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी ये PDF। छठा क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित लिपजिंग बुक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया?
तो छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, right answer is Maria Stepanova is the right answer, यानी कि दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा option A. Question number seven आता है, ब्रिटिश एफ फोर चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? राइट आंसर रहेगा जेडन पारिएट, यानी कि दोस्तों डी राइट आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का right answer. Question number eight आता है, भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर 2023 आयोजित हुआ? तो आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा यूनाइटेड किंगडम, यानी कि दोस्तों ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, किस राज्य में शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन 3 से 4 जुलाई को होगा? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गोवा में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, महिला पहलवानों के धरने के बीच सुप्रीम कोर्ट के दखल पर रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के खिलाफ यौन उत्पीड़न के मामले में एफआईआर दर्ज हुआ, उनका नाम बताइए। दोस्तों दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्रजभूषण शरण सिंह, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में बेस्ट डायरेक्टर का खिताब किसे मिला? देखिए अगर आप लोग इस सेशन को रेगुलर देखते हैं तो लाइक ज़रूर किया करें, अपने भाई बहन दोस्त जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिया करें, क्योंकि मात्र 10 मिनट आप लगाएंगे regular basis only top study पर और करंट अफेयर बिल्कुल बेसिक से कंप्लीट हो जाएगी। रेगुलर देखेंगे तभी जाके दोस्तों करंट अफेयर आपकी मजबूत होती है, तो रेगुलर रहिए। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा संजय लीला भंसाली, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, बेस्ट एक्टर पुरुष का फिल्म फेयर अवार्ड 2023 किसने जीता? तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजकुमार राव ने, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तेरहवां क्वेश्चन आता है, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में बेस्ट फिल्म का खिताब किसे मिला? दोस्तों तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी गंगूबाई काठियावाली वाड़ी, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इंडियन एयरफोर्स ने सूडान के किस जर्जर हवाई पट्टी पर अंधेरी रात में नाइट विजन गॉगल्स की मदद से भारतीयों को एयरलिफ्ट किया? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा हाँ वाड़ी साइदीना हवाई पट्टी, यानी कि दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में माउंट अन्नपूर्ण पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अर्जुन वाजपेयी, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टीन क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है, हाल ही में स्पाइस जेट के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अरुण कश्यप, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर रहेगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, हाल ही में हेरिटेज फेस्टिवल 2023 कहाँ शुरू हुआ है? तो सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों बी राइट आंसर रहेगा गोवा में, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटीन आता है, हाल ही में किस आईआईटी ने साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम शुरू किया है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आईआईटी कानपुर, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है, हाल ही में किस कंपनी के चेयरमैन रिचर्ड शार्प ने इस्तीफा दिया है? तो उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बीबीसी के, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एयर एंबुलेंस सेवा शुरू की है? तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा झारखंड ने, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। अब ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात करते हैं आज के होमवर्क के बारे में। विश्व पशु चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। इसका जो सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, दिलवाड़ा जैन मंदिर किस राज्य में है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप पाँच सेकंड के अंदर अंदर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। I hope कि आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दिया होगा। दिलवाड़ा जैन मंदिर दोस्तों किस राज्य में है? तो ये राजस्थान में है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 12000 रन बनाने वाले दूसरे सबसे तेज एशियाई बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो राइट आंसर रहेगा बाबर आजम, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। PDF लेने के लिए Only Top Study App को डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए और PDF वाले सेक्शन में जाके आप PDF ले सकते हैं। छः हज़ार के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, जिसमें हमने हर एक सब्जेक्ट को बहुत ही अच्छे से बारीकी से कवर किया है, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिलते हैं जैसे कि history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK के भी एक हज़ार क्वेश्चन मिल जाएंगे। और ये आपको मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना है। हमारी वेबसाइट पे जाना है या व्हाट्सअप नंबर पे जाना है या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाना है, क्लिक करके पेमेंट होगा। आपको अगर कोई डाउट आता है तो eight double zero six zero one double six two six पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। तीनों क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली कोई वीडियो मिस ना हो। और वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।